तो चलिए साथियों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारे विज्ञान के नेक्स्ट सीरीज जो इक्यानवे से लेकर के 120 तक के क्वेश्चन आपको पूछेंगे। ये क्वेश्चन जो है विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं व्यापम के द्वारा, मैंने वहीं से लिया गया है। I hope आपको बहुत अच्छे लग रहे होंगे और समझ भी आ रहा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं pksahu, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ऊष्मा के यांत्रिक तुल्यांकी की ऊष्मा के यांत्रिक तुल्यांक की विमा ऊष्मा के विमा के समान होती है, तुल्यांक की विमा कार्य की विमा के समान होती है, तुल्यांक की विमा ऊर्जा की विमा के समान होती है, या तुल्यांक की कोई विमा नहीं होती है। तो नेक्स्ट इसका आंसर हो जाएगा साथियों option number B, sorry option number C, विमा ऊर्जा के बीमा के समान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि दाईं दिशा की ओर x अक्ष की धनात्मक दिशा ली जाए तो फलन y equal to f bracket x minus v t निरूपित करता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अप्रगामी तरंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न द्वारा ऊर्जा वाहन नहीं होता, प्रगामी अनुप्रस्थ तरंगे, प्रगामी अनुदैर्ध्य तरंगे, विद्युत चुंबकीय तरंगे या अप्रगामी तरंगे। तो दोस्तों इसका भी आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अप्रगामी तरंगे। यहाँ पर मैंने लिख रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या लिखा है, अप्रगामी तरंग, क्योंकि अप्रगामी तरंग माध्यम में आगे नहीं बढ़ती बल्कि अपने स्थान पर स्थिर रहकर फैलती व सिकुड़ती है। इस तरंग द्वारा ऊर्जा एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जाती। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पतली फिल्मों में रंगों के दिखाई देने का कारण होता है प्रकाश का ध्रुवीकरण, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का व्यतिकरण, प्रकाश का अपवर्तन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश का व्यतिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक बिंब से एक बिंब को 30 सेंटीमीटर के दूरी पर 30 सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल उत्तल लेंस के सामने रखा गया है, इसका प्रतिबिंब बनेगा। तो दोस्तों इसका आप निकाल के देखेंगे दर्पण सूत्र से, उत्तर जो दर्पण सूत्र है उससे निकाल के देखेंगे तो ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों, एक पतले, यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिखा है, एक पतले उत्तल लेंस की प्रत्येक वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है और 1.5 अपवर्तनांक एक कांच से बना है, इसकी फोकस दूरी होगी। तो यहाँ भी आप फार्मूला से मान निकालेंगे साथियों तो इसका आंसर जो होगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर <coughs> बी, डी, अरे बी 40 सेंटीमीटर। दोस्तों मेरे थोड़ा खांसी है, इसको मैनेज करने का प्रयास करेगा ज़रूर।
निर्वात में रेडियो तरंगों तथा प्रकाश तरंगों के वेगों, यहाँ पे वदो लिखा गया है, वेगों का अनुपात होता है। तो दोस्तों इसका यहाँ पे देखिए, निर्वात में रेडियो तरंगों का वेग प्रकाश तरंगों के बराबर, दोनों बराबर होते हैं, मतलब क्या हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, एक कुलिज ट्यूब में यदि तंतु को गर्म करने के लिए परिपथ में धारा परिवर्तन किया जाता है तो स्तब्ध तरंग दैर्ध्य का मान होगा, मतलब क्या होगा, तरंग दैर्ध्य का मान क्या बढ़ेगा, घटेगा, घट अथवा बढ़ सकता है या अपरिवर्तित रहेगा। तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा 98 का ऑप्शन नंबर ए, बढ़ेगा। यहाँ पे देखिए कुलिज ट्यूब में तनु यदि तंतु को गर्म करने के लिए परिपथ में धारा परिवर्तन किया जाता है तो मान बढ़ेगा। परमाणु का नाभिक बना होता है किसका, proton, electron, neutron, electron, neutron, positron, proton एवं न्यूट्रॉन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेडियोधर्मी पदार्थों द्वारा उत्सर्जन नहीं होता, प्रोटॉन का, इलेक्ट्रॉन का, हीलियम का, विद्युत चुंबकीय तरंगों का। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रोटॉन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूरा ऑप्शन दिखाते हैं आपको। पीएन संधि में अब अक्षय परत की मोटाई अधिकतम होती है, शून्य अभिनति में, अग्र अभिनति में, एसी अभिनति में या उत्क्रमण अभिनति में। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उत्क्रम अभिनति में। नेक्स्ट देखते हैं, किसी बाह्य अर्धचालक में दाता अशुद्धि कार्य है, किसी बाह्य अर्धचालक में दाता अशुद्धि का कार्य है, क्या कार्य होता है? तो दोस्तों इसका आंसर देखिए ऑप्शन नंबर बी, संयोजन बैंक में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ाना, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सर्वाधिक भेदन क्षमता वाली एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य कौन सी है? तो यहाँ पे दिया है ए फोर, फोर सिक्स और एट। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number A, two angstrom, वो एंगस्ट्रांग है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चुंबकीय क्षेत्र का पारस्परिक क्रिया नहीं करते, चुंबकीय क्षेत्र का पारस्परिक क्या नहीं करते, विस्तृत विद्युत आवेश, गतिमान विद्युत आवेश, स्थिर स्थिर स्थायी चुंबक, यहाँ पे स्थिर स्थायी चुंबक है वो, गतिमान स्थायी चुंबक, तो किसमें पारस्परिक क्रिया नहीं करते? तो ऑप्शन नंबर जो ए है स्थिर विद्युत आवेश, ये आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक आवेशित कण के पद की वक्रता त्रिज्या अनुक्रमानुपाती होती है, कण के आवेश पर, कण के संवेग पर, क्षेत्र की तीव्रता पर, कण की कण की ऊर्जा पर। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कण के संवेग पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत परिपथ के विश्लेषण के लिए किरचॉफ के नियम किस संरक्षण पर आधारित है? द्रव्यमान एवं आवेश, संवेग एवं ऊर्जा, आवेश एवं ऊर्जा या ये सभी। तो दोस्तों इसका मैंने पहले बता दिया था, इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आवेश एवं ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में किस यंत्र का यांत्रिक प्रतिरोध सबसे अधिक होता है? वोल्टमीटर का, गैल्वेनोमीटर का, अमीटर का या मिलीमीटर का? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number A, voltmeter. Next question देखते हैं, अनुनाद पर परिपथ की प्रतिबाधा होती है शुद्ध प्रतिरोधक, शुद्ध धारितीय, शुद्ध प्रेरकीय या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों याद रखिएगा अनुनाद के परिपथ में कोई भी प्रतिबाधा नहीं होती। तो इसका मतलब क्या हुआ? ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एसिटाइल सी ओ ए चक्रीय पथ ट्राइकार्बोक्सिलिक अम्ल में प्रवेश करता है तो उसे क्या कहते हैं? रसोपरासरण, क्रेब्स चक्र, अम्ल चक्र या सभी? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्रेब्स चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टी सी ए में किसका निर्माण होता है? सल्फेट, बोरान, सिट्रिक अम्ल या क्लोरीन? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सिट्रिक अम्ल। नेक्स्ट देखते हैं, कैफीन एम्फीटामिन व कोकीन है पीड़ानाशक, प्रशांतक, चेतना बढ़ाने वाला या उत्तेजक? तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तेजक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सांस के दौरान मुक्त हुई कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, डाइऑक्साइड पर लिखा हुआ है, और उपयोग में ली गई ऑक्सीजन के अनुपात को क्या कहते हैं? सांस गुणांक, क्रेब्स चक्र, ऑक्सीजन चक्र, कोई नहीं, इसी बोलते हैं श्वसन गुणांक भी बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमोनिया किस जीवाणु के जरिए नाइट्राइट में बदल दी जाती है? तो दोस्तों ये रहा आपके लिए क्वेश्चन, इसका मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। रूबोसका, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोकोकस या कोई नहीं, ये आपका आंसर मुझे चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन कैंसर कोशिकाएं हैं? प्लाज्मा कोशिका, हेला कोशिकाएं, मेमोरी कोशिकाएं या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हेला कोशिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस लवण की जलीय विलयन सर्वाधिक क्षारीय होगा? प्रबल अम्ल प्रबल क्षार, प्रबल अम्ल दुर्बल क्षार, दुर्बल अम्ल दुर्बल क्षार, दुर्बल अम्ल प्रबल क्षार होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न धातुओं में से कौन सी प्रकृति में अपनी मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं? यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दिया है, ए बी सी और ये डी, जिसमें से जी नंबर जो गोल्ड है, है ना, सोडियम है, टाइटेनियम है और यहाँ पे दिया है आयरन, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन कौन सा जो है यहाँ पे मुक्त अवस्था में पाया जाता है। तो यहाँ पे गोल्ड जो है सबसे कम क्रियाशील रहता है ना, इसलिए वो मुक्त अवस्था में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा जलीय घोल दशमलव एक मोल पच्चीस अंश सेल्सियस पर उच्चतम हिमांक अवनमन दिखाएगा? तो यहाँ पे साथियों ए बी सी और डी दिया हुआ है। तो कहा जाता है कि जिसमें ज़्यादा अणु होती है, है ना, उसी का हिमांक अवनमन सबसे ज़्यादा दिखाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से उत्कृष्ट गैस वायुमंडल में उपस्थित नहीं होती? नियान, रेडान, आर्गन या हीलियम। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रेडान जो है वायुमंडल में उपस्थित नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द्रव विरोधी साल के स्थायित्व का कारण होता है ब्राउनी गति, टिंडल प्रभाव, विद्युत आवेश, ब्राउनी गति तथा विद्युत आवेश, या इनमें ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विलयन की अधिकतम तुल्यांकी चालकता है? तो यहाँ पे ए बी सी डी आपके सामने रखा गया है। तो याद रखिएगा, जिसकी विलयन की कणों की संख्या, जिस विलयन की कणों की संख्या कम होती है, ठीक है, उसकी तुल्यांकी चालकता अधिक होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे कम किसकी है, तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो है इसका, इसका जो है कणों की संख्या बहुत कम है, मोल की संख्या बहुत कम है, है ना, तो इसकी तुल्यांकी चालकता सबसे अधिक होगी। तो इस प्रकार हमने नाइन्टी वन से एक सौ बीस तक के क्वेश्चन आपके सामने रखा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। कोशिश कर रहे हैं कि जितना भी व्यापम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं विभिन्न वर्षों में उसको आपके सामने रखें, और हो सकता है आपको इसी के माध्यम से प्रैक्टिस हो रहा हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर अवश्य करें। हाँ, यदि आप मेरे वीडियो नहीं देखे होंगे बाकी वीडियो तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ पे जाके आप जो है लिंक पे जा कर के सारे वीडियो देख सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.